और दोस्तों दोस्तों आप लोग भी मटर की खेती कर कर यानी कि हरे मटर की खेती कर कर आप लोग भी लाखों रुपया कमा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप लोग सही सुने। आप लोग भी अगर मटर की खेती करते हैं दोस्तों, आप लोग अक्सर जो है यूट्यूब पर अभी आप लोग देख पा रहे होंगे कि सितंबर महीना आ चुका है, अक्टूबर महीना आ चुका है, आप लोग मटर की, हरे मटर की खेती जो है बुआई कर दीजिए। बहुत जल्द से जल्द जो है आप लोग को अच्छा से अच्छा रेट देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आप लोग को हम एक बात बता देना चाहते हैं। दोस्तों अगर आप लोग मटर की खेती करना चाहते हैं तो यह वीडियो पूरा ज़रूर देखिए, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में हम बताने वाले हैं मटर का जो काला सच है वो क्या है। दोस्तों इसमें जो है कौन सा अच्छा से अच्छा वैरायटी है जो अच्छा से अच्छा उत्पादन दे सके और लगभग पचास से पचपन दिन में फर्स्ट हार्वेस्टिंग यानी कि तुड़ाई के लिए चालू हो जाए और आप लोग को जो है मंडी भाव यानी कि मंडी का रेट जो है बहुत अच्छा देखने को मिले। तो दोस्तों हम वैरायटी के बारे में बात करेंगे और उसके बाद जो है खाद यानी कि खाद में खाद मैनेजमेंट जो है किस तरह से रखे जिससे जो है मैं उपज उत्पादन जो है ज़्यादा से ज़्यादा देखने को मिले। और इसी के साथ साथ जो है दोस्तों आप लोग का मटर के खेती में फंगस बहुत ज़्यादा लगता है। दोस्तों आप लोग फंगस को कंट्रोल करना चाहते हैं तो यह वीडियो पूरा जरूर देखिए। जैसे कि पौधा सूखने का समस्या आने लगता है पीले होकर, दोस्तों मटर का काला सच जो बोला जाता है यही है। दोस्तों मटर का काला सच इसीलिए इसे बोला जाता है क्योंकि दोस्तों इसका पौधा जो है बिल्कुल सूख कर आप लोग का खेत जो है बिल्कुल खाली हो जाएगा अगर आप लोग जो है सितंबर माह में लगाएंगे तो। दोस्तों आप लोग का अपना एरिया में जो तापमान है, आप लोग 30 डिग्री से ऊपर का तापमान है तो दोस्तों आप लोग को मटर का बुआई नहीं करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों यह जो है अधिक टेम्परेचर होने के कारण से जो है इसमें जो है बहुत ज़्यादा यानी कि समस्या आता है। जिसकी पत्ता जो है यानी कि पौधा जो है बिल्कुल कुकरी के तरह हो जाएगा, लीफ कर्ल वायरस के तरह हो जाएगा पौधा। और दोस्तों अगर वो नहीं हुआ तो दोस्तों आप लोग का पौधा जो है जड़ से जो है सूखने सूखना चालू हो जाएगा, पीला होकर पौधा जो है पीला होने के बाद जो है सूखना चालू हो जाएगा। तो दोस्तों आप लोग जो है यह गलती मत करिए, आप लोग को कोई बता रहा है आप लोग लगा रहे लगा रहे हैं, यह गलती नहीं करना है दोस्तों। आप लोग का एरिया में अगर 30 डिग्री जो टेम्परेचर है नीचे आ रहा है, यानी कि 30 डिग्री से अगर 30 डिग्री तक है तो दोस्तों आप लोग लगा सकते हैं, क्योंकि दोस्तों आप जो है टेम्परेचर धीरे धीरे जो है नीचे आने वाला है, यानी कि टेम्परेचर डाउन होने वाला है। तो दोस्तों हम बात करेंगे मटर की खेती में वैरायटी के ऊपर, टॉनिक के ऊपर, खाद मैनेजमेंट के ऊपर और दोस्तों इसी के साथ साथ बेसल डोज के ऊपर। तो दोस्तों देर ना करते हुए अगर आप लोग हमारा चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नए किसान भाई के साथ शेयर कर दीजिएगा और दोस्तों एक लाइक ज़रूर करिएगा अगर हमारा जानकारी अच्छा लगता है तो। तो दोस्तों चलिए हम बात कर लेते हैं वैरायटी के ऊपर। दोस्तों हम जो है टॉप दो वैरायटी रखे हुए हैं, यानी कि जल्द से जल्द तैयार हो जाए और उसका मार्केट डिमांड जो है हमेशा बना रहे। दोस्तों वो ऐसे मटर लगाना है जिसका डिमांड जो है अच्छा रहता है मार्केट में। तो दोस्तों इस प्रकार से हम दो वैरायटी सिलेक्शन किए हैं। तो दोस्तों दोनों वैरायटी का यानी कि उत्पादन, उपज उत्पादन जो है बहुत अच्छा देखने को मिलता है। और एक फली में यानी कि एक जो मटर में कोसा में उसमें जो लगभग आठ से दस दाने आता है।
दोस्तों आप लोग का अगर खाद मैनेजमेंट अच्छा रहता है तो आप लोग को आठ से दस दाने देखने को मिलेगा। अगर आप लोग का खाद मैनेजमेंट जो है पौधा अगर स्वस्थ नहीं रहेगा, उसमें जो है यानी कि उतना ग्रोथ और अच्छा हेल्दी नहीं रहेगा पौधा, तो दोस्तों उसमें जो है छोटा फली भी बन सकता है। तो दोस्तों आप लोग जो है बेसल डोज का बारे में जो है मानी हम बताएंगे, वह आप लोग पूरा ज़रूर देखिएगा। दोस्तों पहला नंबर में है यह श्री जनता कंपनी का। दोस्तों श्री जनता कंपनी का यह जो मटर है इसका नाम जो है मुसिया है। और दोस्तों इसका उपज उत्पादन हमें बहुत अच्छा देखने को मिला है। आप लोग को तो अक्सर मालूम ही है कि श्री जनता कंपनी का जो भी वेराइटी यानी कोई भी फसल यानी कि कोई भी चीज़ हो, जैसे इंदिरा वेराइटी हो गया, शिमला मिर्च का इतना ताबड़तोड़ उत्पादन देता है। दोस्तों पंद्रह बाईस गोभी हो गया, जैसे कि गोभी में कितना भी हाई टेम्परेचर हो जाए तो पंद्रह बाईस जो है गोभी यानी कि वो उपज उत्पादन अच्छा देखता देता है। तो दोस्तों आप लोग को श्री जनता कंपनी के तो बारे में मालूम ही है, तो आप लोग यह वैरायटी को बेझिझक लगा सकते हैं। अगर दोस्तों आप लोग को यह वैरायटी अच्छा लगता है तो एक बार ज़रूर लगाकर ट्राई कर सकते हैं। और दोस्तों दूसरा नंबर में जो है वो है गोल्डन का gs 10 matar. दोस्तों इसका उत्पादन जो है बहुत अच्छा देखने को मिला है। दोस्तों यह एडवांटा का गोल्ड एडवांटा जो है gs 10 matar का नाम से आता है। आप लोग जो है आप लोग अगर अपना कृषि केंद्र में जाकर पूछते हैं कि gs 10 matar है तो वह ज़रूर बताएगा कि यह हमारे यह जो है पूरे देश भर जो है आप लोग को यह वैरायटी जो है मिलेगा। क्योंकि दोस्तों यह जो है बहुत प्रचलित वैरायटी है। दोस्तों इसका उपज उत्पादन जो जितने भी किसान भाइयों जो है एक बार लगाया है वो जो है यही वैरायटी को खोज खोज कर ले जाता है। क्योंकि दोस्तों इसमें जो है फली का साइज यानी कि दाने का साइज जो आता है वो लगभग दस दाने आता है एक जो मटर के फली में आता है। अब सोच सकते हैं दोस्तों इसका यानी कि वेट ज़्यादा आता है और इसी की वजह से जो है यह मटर जो है बहुत प्रचलित है और उत्पादन भी बहुत ज़्यादा देता है। तो दोस्तों हम वैरायटी आप वैरायटी के बारे में बात कर चुके हैं और दो वैरायटी बताए हैं जिसका उपज उत्पादन बहुत अच्छा देखने को मिला है। चलिए दोस्तों अब बेसल डोज में क्या क्या आप लोग ले सकते हैं। दोस्तों अक्सर किसान भाइयों क्या गलती करता है कि बेसल डोज में जो है फंगिसाइड नहीं डालता है, जिसकी वजह से जो है मटर का पौधा जो है यानी कि मटर तो जर्मिनेशन हो जाता है, उसके बाद जो लगभग आठ से दस दिन के बाद जो है पौधा सूखने का समस्या बढ़ जाता है। तो दोस्तों आप लोग क्या करेंगे, दोस्तों हम बेसल डोज जो बता रहे हैं ये प्रति एकड़ के हिसाब से है। तो दोस्तों आप लोग को बेसल डोज में जो है लगभग एसएसपी जो लेना है दो बैग, पचास किलो का बैग जो आता है दोस्तों वो दो बैग लेना है। और दोस्तों इसी के साथ डीएपी लेना है आप लोग को, जो कि डायअमोनियम फास्फेट जो आता है आप लोग को लेना है पचास किलो। और दोस्तों इसी के साथ लेना है म्यूरेट ऑफ पोटास, जो कि लाल वाला पोटास आता है दोस्तों, आप लोग सफ़ेद पोटास नहीं ली, नहीं लीजिएगा और म्यूरेट ऑफ पोटास यानी कि लाल पोटास ही लेना है। और दोस्तों आप लोग को पोटास लेना है तीस से पैंतीस किलो।
प्रति एकड़ के लिए। और दोस्तों इसी के साथ आप लोग ले सकते हैं जैसे कि रिजेंट हो गया, नहीं तो दोस्तों आप लोग को लेना है तीन से चार किलो जो है कार्टप हाइड्रोक्लोराइड। दोस्तों फोर जी का जो आता है यानी कि चार परसेंट में जो आता है यही लेना है। और दोस्तों यह जो है आप लोग का धीमा और जो वाइट ग्रेप्स आ रहता है यानी कि मिट्टी में जो लग रहता है कीटक, और दोस्तों निमाइटेड पर भी थोड़ा थोड़ा जो है यह कंट्रोल करता है। तो दोस्तों आप लोग को हम बताए जैसे कि बेसल डोज में इसी के साथ लेना है आप लोग को थायोफिनाइल मिथाइल, जो कि दोस्तों रोको फंगिसाइड के नाम से आता है। आप लोग को जो है 500 ग्राम लेना है प्रत्येक एकड़ यानी प्रति एकड़ में, और इसको जो है बेसल डोज के साथ ही मिलाकर आप लोग जो है इसको जो है छिड़काव कर देंगे पूरे एकड़ में। और दोस्तों यह डालने से पहले अगर आप लोग का पास जो है गोबर मल है ऑर्गेनिक, जैसे कि गोबर मल हो गया और जैविक फर्टिलाइज़र जो होता है ना, जो कंपोस्ट वम्पोस्ट वाला जो बनाया जाता है, उस प्रकार का मल जल है, तो दोस्तों आप लोग जो है पहले इसको बिखो बिखोर कर बिखेर कर और जोताई कर कर और उसके बाद जो है यह फर्टिलाइज़र जो है इस्तेमाल करना है। दोस्तों आप लोग को अगर फर्टिलाइज़र अच्छा से अच्छा इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि डीएपी फास्फोरस जो हो गया, या यह इस प्रकार का जो फसल में जो है इनका रिक्वायर रिक्वायरमेंट जो है बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि दोस्तों छोटा पौधा जो है अगर हेल्थ अच्छा रहेगा यानी स्वस्थ रहेगा पौधा, तो दोस्तों आप लोग को ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन दे, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा दिन तक और ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन देगा। क्योंकि दोस्तों अगर आदमी स्वस्थ रहेगा तो भी तो ढेर दिन तक जिएगा। इसी तरह अगर मटर का पौधा जो है स्वस्थ रहेगा तो तभी तो ज़्यादा दिन तक उत्पादन दे पाएगा। तो दोस्तों आप लोग को मैं बेसल डोज बता चुके हैं। तो दोस्तों आप चलिए यानी कि पीले पड़कर जो सूखने लगता है मटर को, उसको किस तरह से कंट्रोल किया जाए। दोस्तों अगर आप लोग पानी लगाने से पहले इस प्रकार के सूखने का समस्या आ रहा है तो दोस्तों आप लोग शुरुआती चरणों से ही लगभग एक हफ्ता यानी मटर का पौधा जब जर्मिनेशन हो जाता है उसके बाद हफ्ता या दस दिन में जो है आप लोग कार्बनडाजिम और मेनकोजेब का स्प्रे कर दीजिए। दोस्तों उसके बाद जो है आप लोग अगर पानी उनी लगाते हैं तो उसके बाद दोस्तों आप लोग का अच्छा सा टेक्निकल लीजिए, जैसे थाइपोनाइल मिथाइल हो गया यानी कि रोको फंगिसाइड हो गया, और नहीं तो दोस्तों बायर को आप लोग ले ले सकते हैं, जैसे बायर कंपनी का आप लोग एंट्राकोल ले सकते हैं। दोस्तों बायर कंपनी का आप लोग नेटिवो चला सकते हैं। दोस्तों आप लोग कस्टूडिया चला सकते हैं। इस प्रकार का अच्छा से अच्छा फंगिसाइड चलाकर आप लोग जो है आपका पौधा जो बिल्कुल सूख रहा है मटर का पौधा, उसको आप लोग कंट्रोल कर सकते हैं। हंड्रेड परसेंट कंट्रोल होगा दोस्तों, हम खुद कंट्रोल किए हैं इसीलिए आप लोग को भी बता रहे हैं। दोस्तों अब अक्सर मटर के फसल में जो है फूल आने लगता है, उस समय आप लोग जो है यह गलती मत करिए। दोस्तों आप लोग जो है अच्छा से अच्छा टॉनिक, जैसे ये अमीनो एसिड युक्त जो टॉनिक आता है, जैसे ईसो ईसाबेन हो गया श्री जनता कंपनी का, फेंटा प्लस हो गया, और दोस्तों आप लोग जैसे सामरस हो गया मल्टीप्लेक्स का। दोस्तों इस प्रकार का अगर टॉनिक का इस्तेमाल करते हैं तो आप लोग को जो ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन देखने को मिलता है। अगर दोस्तों आप लोग यही समय में अगर स्प्रे नहीं करते हैं तो आप लोग का फ्लावर जो है ड्रॉपिंग भी हो सकता है। तो दोस्तों आप लोग समय समय पर अपना मटर का फसल का जो है ख्याल करते रहिएगा। तो दोस्तों आप लोग को हमारा जानकारी कैसा लगा, अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर करिएगा।
और नए किसान भाइयों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। और दोस्तों आप लोग को कोई सवाल जवाब रहा यानी कि कुछ छूट गया है लगता है आप लोग को कि कोई जो समस्या है वो आप लोग हम जो नहीं बता पाए हैं तो आप लोग जो है कमेंट करके पूछ सकते हैं, उसमें जो है हम रिप्लाई देने के हंड्रेड परसेंट कोशिश करेंगे। धन्यवाद दोस्तों, एक लाइक ज़रूर कर दीजिए।